गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में थानेश्वर के वर्धन वंश को जानने के लिए जो इतिहास के साधन है उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और यह टॉपिक एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो देखिएगा, पढ़ते हैं थानेश्वर के वर्धन वंश को जानने के लिए इतिहास के साधन क्या क्या थे। गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद उत्तर भारत के राजवंशों में थानेश्वर का पुष्यभूति राजवंश सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं शक्तिशाली था। इसी राजवंश को वर्धन वंश के नाम से इतिहास में जाना जाता है। गुप्त साम्राज्य का पतन 550 ईस्वी में हुआ था। वर्धन वंश को जानने के लिए इतिहास के साधन निम्नलिखित हैं। देखिएगा, वर्धन वंश के इतिहास को जानने में साहित्य, पुरातत्व तथा विदेशी विवरण तीनों प्रकार के स्रोत सहायक हैं। पुरातात्विक स्रोत सबसे पहले पढ़ते हैं पुरातात्विक स्रोत, और पुरातात्विक स्रोत में पढ़ते हैं सबसे पहले अभिलेख। तो बंसखेड़ा का लेख, और बंसखेड़ा के लेख के बारे में हमने अलग से वीडियो में भी बताया था आपको। बंसखेड़ा का लेख अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में उत्तर प्रदेश के शाहजहाँपुर जिले में स्थित बंसखेड़ा नामक स्थान से मिला है, जिसमें हर्ष संवत अर्थात 628 ईस्वी की तिथि अंकित है। इस लेख से पता चलता है कि हर्ष ने अहिच्छत्र भुक्ति के अंगदिया विषय के मरकट सागर नामक ग्राम को बालचंद्र तथा भट्टस्वामी नाम के दो भारद्वाज गोत्रीय ब्राह्मणों को दान दिया था। इससे हर्षकालीन शासन के अनेक प्रदेशों तथा पदाधिकारियों के नाम पता चलते हैं। राज्यवर्धन द्वारा मालवा के शासक देवगुप्त पर विजय तथा अंततः गौड़ नरेश शशांक द्वारा उसकी हत्या की जानकारी भी इसी लेख से मिलती है। अब आता है मधुबन का लेख। यह लेख उत्तर प्रदेश के मऊ जिले में स्थित है। यहाँ से हर्ष संवत 25 अर्थात 631 ईस्वी का लेख मिलता है। इसमें हर्ष द्वारा श्रावस्ती भुक्ति के सोमकुंडा नामक ग्राम को दान में देने का विवरण मिलता है। अब आते हैं पुरातात्विक स्रोतों में मुहरें। हर्ष की दो मुहरें नालंदा तथा सोनपत, जो दिल्ली के समीप सोनीपत नामक स्थान से मिली हैं, से प्राप्त होती हैं। पहली मुहर मिट्टी तथा दूसरी मुहर तांबे की है। तो जो नालंदा से जो मुहर मिली है वो तो मिट्टी की है और जो सोनपत से मुहर मिली है वो तांबे की है। इन पर लेख खुदे हुए हैं जिनमें महाराज राज्यवर्धन प्रथम के समय से लेकर हर्षवर्धन तक की वंशावली मिलती है। सोनपत मुहर में ही हमें हर्ष का पूरा नाम हर्षवर्धन प्राप्त होता है। ठीक है, हर्ष के कुछ सिक्के भितौरा, जो फैजाबाद उत्तर प्रदेश में है, गांव से प्राप्त हुए हैं। ये चांदी के सिक्के हैं तथा इन पर श्री सालदत्त अर्थात श्री शिलादित्य अंकित है।
के.जी.वाजपेयी ने फर्रुखाबाद से हर्ष का स्वर्ण सिक्का प्राप्त किया है। इस सिक्के के मुख पर परम भट्टारक महाराजा धीराज श्री हर्षदेव अंकित है तथा इसके पृष्ठ भाग पर उमा माहेश्वर की आकृति खुदी हुई है। ये तो थे पुरातात्विक स्रोत। अब आते हैं आपके साहित्यिक स्रोत। तो हर्षचरित, हर्षचरित की रचना बाणभट्ट ने की थी और बाणभट्ट के बारे में हमने पूरी तरह से जानकारी पहले वाले वीडियो में दी है, वहाँ पे देखिएगा। इस ग्रंथ के द्वारा वर्धन वंश का इतिहास जाना जाता है। ऐतिहासिक विषय पर गद्य काव्य लिखने का पहली बार प्रयास किया गया। यह एक आख्यायिका है जिसमें लेखक अपने समकालीन शासक तथा उसके पूर्वजों के जीवन वृत्त का वर्णन प्रस्तुत करता है। काव्य शास्त्र की परिभाषा में आख्यायिका को कथा से भिन्न मानते हुए लिखा गया है कि प्रथम आख्यायिका परंपरा पर आश्रित होती है, जबकि दूसरे कथा में थोड़ी ही सच्चाई होती है। हर्षचरित में आठ अध्याय अथवा खंड हैं, इन्हें उच्छ्वास कहा जाता है। तो उच्छ्वास किसे कहा गया है? हर्षचरित के जो आठ अध्याय अथवा खंड हैं उन्हें उच्छ्वास कहा गया है। हर्षचरित के आठ उच्छ्वासों का विवरण इस प्रकार से है। प्रथम तीन में बाणभट्ट ने अपनी आत्मकथा लिखी है। पहले का कोई ऐतिहासिक महत्व नहीं है। दूसरे में उसने अपने वात्स्यायन गोत्रीय प्रीतिकूट नामक ग्राम में निवास करने वाले भृगुवंश तथा अपने बचपन का उल्लेख किया है। इसी में वह हर्ष के संपर्क में आने का विवरण देता है। तीसरे उच्छ्वास में श्रीकंठ जनपद तथा स्थाणीश्वर का वर्णन करते हुए वह पुष्यभूति तथा भैरवाचार्य नामक शैव आचार्य के आपसी संबंधों के विषय में बताता है। चौथे उच्छ्वास में प्रभाकर वर्धन संबंधी उल्लेख है, जहां राज्यवर्धन, हर्षवर्धन, राज्यश्री के जन्म, बचपन एवं कन्नौज के राजा ग्रहवर्मा के साथ राज्यश्री के विवाह जैसी घटनाओं का वर्णन किया गया है। पांचवें उच्छ्वास में सीमा प्रांत पर हूणों के उपद्रव, उन्हें दबाने के लिए राज्यवर्धन को भेजने, प्रभाकर वर्धन की बीमारी तथा मृत्यु का वर्णन किया गया है। छठवें उच्छ्वास में शोकग्रस्त राज्यवर्धन द्वारा संन्यास ग्रहण करने की इच्छा, ग्रहवर्मा की हत्या का समाचार, उसके बाद राज्यवर्धन द्वारा शस्त्र ग्रहण कर मालव राज के विरुद्ध अभियान, मालव राज के पराजय, दुष्ट शशांक द्वारा छलपूर्वक राज्यवर्धन की हत्या का वर्णन है। इन सब घटनाओं के अलावा हर्ष के समस्त शत्रुओं से बदला लेने तथा पृथ्वी को गौड़ विहीन कर देने की प्रतिज्ञा का भी विवरण है। सातवें उच्छ्वास में हर्ष के सैन्याभियान, कामरूप के राजा भास्कर वर्मन के राजदूत हंसवेग द्वारा प्रेषित मैत्री प्रस्ताव स्वीकार किए जाने का विवरण है। आठवें तथा अंतिम उच्छ्वास में राज्यश्री की खोज तथा प्राप्ति, दिवाकर मित्र से मिलन तथा राज्यश्री को साथ लेकर सैन्य शिविर में वापस आने का वर्णन किया गया है। इसी के साथ हर्षचरित का विवरण समाप्त हो जाता है।
यह ग्रंथ हर्ष के शासनकाल का एक सजीव तथा समकालीन चित्र प्रस्तुत करता है। हर्षकालीन भारत की राजनीति एवं संस्कृति के ऊपर भी हर्षचरित से प्रकाश पड़ता है। कादंबरी। कादंबरी नामक ग्रंथ की रचना बाणभट्ट ने की थी। यह संस्कृत साहित्य का सर्वश्रेष्ठ उपन्यास है। इसके अध्ययन से हमें हर्षकालीन सामाजिक एवं धार्मिक जीवन की जानकारी प्राप्त होती है। और देखिएगा स्टूडेंट्स, हर्षकालीन सामाजिक और धार्मिक स्थिति के बारे में हमने पहले वीडियो बनाया था, आप वहाँ पे वीडियो देखिएगा और सामाजिक तथा धार्मिक जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त करिएगा। अगला ग्रंथ आता है आर्यमंजूश्रीमूलकल्प। यह एक प्रसिद्ध महायान बौद्ध धर्म ग्रंथ है। सर्वप्रथम गणपति शास्त्री ने 1925 ईस्वी में इसे प्रकाशित किया था। इसमें 1000 श्लोक हैं, जिनके अंदर ईसा पूर्व सातवीं शताब्दी से लेकर आठवीं शताब्दी ईस्वी तक का प्राचीन भारत का इतिहास वर्णित है। हर्षकालीन इतिहास की कुछ घटनाओं पर यह ग्रंथ प्रकाश डालता है। इसमें हर्ष के लिए केवल है शब्द का प्रयोग किया गया है, किंतु इस ग्रंथ में अनेक अनैतिहासिक सामग्रियां भी भरी हुई हैं। अब देखिएगा स्वयं हर्ष के द्वारा लिखे गए ग्रंथ वो कौन कौन से हैं। हर्ष ने स्वयं तीन नाटक ग्रंथ लिखे जो निम्नलिखित है: प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद। इन ग्रंथों से भी हर्ष के समय की जानकारी प्राप्त होती है। फिर अगला आता है विदेशी विवरण। वेनसांग तथा उसका विवरण। वेनसांग एक प्रसिद्ध चीनी यात्री था जो हर्ष के समय में भारत की यात्रा पर आया था। वह 16 वर्षों तक भारत में रहा। वेनसांग ने अपना यात्रा वृत्तांत लिखा जिसका नाम सी-यू-की है। इस पुस्तक से तत्कालीन राजनीति तथा संस्कृति का इतिहास का पता चलता है। वेनसांग की जीवनी। वेनसांग की जीवनी की रचना वेनसांग के मित्र व्हीली ने की थी। बील नामक विद्वान ने इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया है। इससे भी हर्षकालीन इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। इत्सिंग का विवरण, और इत्सिंग के बारे में भी हम पहले आपको बता चुके हैं, वेनसांग के बारे में बता चुके हैं, ठीक है। यह भी एक चीनी यात्री था जिसका यात्रा विवरण हर्षकालीन इतिहास के अध्ययन के लिए उपयोगी है। इसके यात्रा वृत्तांत का अंग्रेजी में अनुवाद जापानी बौद्ध विद्वान तक्कुसु ने a record of the Buddhist religion नाम से प्रस्तुत किया है, ठीक है। तो देखिएगा ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और इस वीडियो में हमने जो वर्धन वंश है उसकी जानकारी के बारे में जो भी ग्रंथ हैं, पुरातात्विक स्रोत हैं, साहित्यिक स्रोत हैं, उन सब के बारे में जानकारी प्राप्त की। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।